आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello welcome to Doubtnut. तो आज इस क्वेश्चन हमसे पूछा गया है कि consider the followingpair of compound. तो हमें ये दो compound दे रखे हैं पेयर, ठीक है, कंपाउंड्स के। तो हमें बताना है कि ये हमारे दोनों में रिलेशन क्या है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन हम देखते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन हमें क्या दे रखा है, तो फर्स्ट ऑप्शन हमें दे रखा है एनोशोमर। तो एनोशोमर हमारे कौन से होते हैं, एक दूसरे के मिरर इमेज, ठीक है, बट नॉन सुपर इम्पोजिबल, ठीक है, एक दूसरे को सुपर इम्पोज नहीं करने चाहिए, ठीक है। अगर एक दूसरे को सुपर इम्पोज कर दिया तो वो हमारे एनोशोमर नहीं होंगे, वो मिसोफॉर्म हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम इस compound में देखते हैं, तो यहाँ पे अगर हम यहाँ पे देखें, अगर यहाँ मिरर ड्रॉ करें तो यहाँ पे OH आएगा, ये दोनों एक दूसरे के मिरर इमेज हैं, यहाँ पे OH है, यहाँ पे OH है, यहाँ पे H है, यहाँ पे H है। अगर इसका हम मिरर इमेज ड्रॉ करें तो ये सेम यही बनेगा, तो एक दूसरे के ये मिरर इमेज तो है, ठीक है, ये एक दूसरे के मिरर इमेज है, देखने से पता चल रहा है। अगर यहाँ मिरर ड्रॉ किया तो ये हमारा यही compound बन जाएगा। अब ये सुपर इम्पोजिबल है कि नहीं, अगर OH को हम यहाँ पुट करते हैं तो यहाँ पे H है, ये OH है, और यहाँ पे अगर H को OH पे पुट करते हैं तो यहाँ पे इसको कवर नहीं कर पाएगा, तो एक दूसरे को सुपर इम्पोज नहीं कर पाएंगे, तो इसलिए ये एक दूसरे के एनोशोमर हैं। एक तो मिरर इमेज है ऊपर, सुपर इम्पोज भी नहीं करे, तो ये दो बहुत एनोशोमर है एक दूसरे के। अब ऑप्शन टू में देखते हैं, तो ऑप्शन टू में बोला गया है कि बोथ आर थ्रियो फॉर्म्स, ठीक है। अब थ्रियो फॉर्म्स हमारी क्या होती है, थ्रियो और इथर फॉर्म हमारी होती है जब हमारा किसी compound में टू कायरल सेंटर होते हैं, ठीक है। अगर टू कायरल सेंटर होते हैं तब हमारा उस compound में थ्रियो और इथरो नाम देते हैं हम उस compound को, आ, उसका डायस्टीरियोमर से पता देखने के लिए कि डायस्टीरियोमर को डिस्टिंग्विश करने के लिए, ठीक है। तो इस compound में हम देखते हैं कि हमारा OH और OH और H है एक सेम साइड, OH OH नहीं है। अगर OH OH सेम साइड होता तो वो हमारे इथ्रो फॉर्म होती, बट यहाँ पे OH OH अलग, H और OH है और OH OH अलग साइड है, मतलब कि हमारा यहाँ पे H पड़ा है, यहाँ OH है। अगर हमारा ये होता है तो ये हमारी थ्रियो फॉर्म होती है, ठीक है। अगर यहाँ पे OH होता है और यहाँ पे भी OH होता तो वो हमारी इथ्रो फॉर्म होती, तो ये हमारी थ्रियो फॉर्म है, तो मतलब और यहाँ पे दो कायरल सेंटर है, तो मतलब कि हमारा जो ऑप्शन टू है ये भी करेक्ट है, ये हमारा इथ्रो है, एक दूसरे के इथ्रो फॉर्म्स हैं, ठीक है, बहुत आर इथ्रो फॉर्म्स, क्योंकि दोनों में हमारा जो है दोनों का दो कायरल सेंटर है और दोनों में OH OH ऑपोजिट साइड है, तो ये हमारी थ्री फॉर्म है। तो थ्रियो में हमारा जो है OH OH ऑपोजिट साइड होता है, मतलब सेम compound जो होते हैं वो ऑपोजिट साइड होता है कायरल सेंटर में, ठीक है।
Option three both are diastereomer. तो डायस्टीरियोमर हमारे कौन से होते हैं? Not mirror image of each other, ठीक है। तो मिरर इमेज नहीं होते एक दूसरे के वो, बट हमने तो एक ही एक दूसरे के मिरर इमेज है, तो मतलब कि हमारा जो ये ऑप्शन है ये इनकरेक्ट है, इसके लिए हमारे सही नहीं है, एक दूसरे के मिरर इमेज है। अब ऑप्शन फोर में देखते हैं, तो ऑप्शन फोर में हम बोला बोथ आर इथ्रोफॉर्म, तो हमने देखा ये दोनों थ्री फॉर्म है क्योंकि हमारा ओ एच ओ एच जो है ऑपोजिट साइड्स में, तो ये हमारा ऑप्शन फोर भी इनकरेक्ट है। तो हमारा इसमें कौन कौन सा ऑप्शन करेक्ट आ रहा है? ऑप्शन वन और ऑप्शन टू। तो हमारा आंसर है ऑप्शन वन और ऑप्शन टू। तो मैं आशा करता हूँ कि आप ये मतलब समझ पाए होंगे। धन्यवाद।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।